नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमन खना उमियोपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथियों लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशय में, शब्द के विशय में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साथ अलर्जी हो गई ये अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन अलर्जी वर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे अलर्जी इसके विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टे कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं अलर्जी होती क्या है अलर्जी साथियों आपका जो बॉडी होता है उसका एक डिफेंसिव सिस्टम होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hypersensitive हो जाता है तो जब आपका external को infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्ता में जिसको आपको allergy नहीं cause करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थिति उत्पन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आपसे milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके का milk allergy है तो जो body immune का hypersensitive response होता है अलर्जिन के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें सात्यों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है बोड़ी में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच के जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहां एक बहुत time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह के allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो निसल एलर्जी है तो चीकों का symptom आ गया अगर आपके अटिकरिया है तो इसकी में आपके बल जा गए अगर आपके मच्छर के कातने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह कि लाली ओगे मच्छर ने काटा और भारी घाव बन गया भारी वह इसकेल साग है बहारी चकत्ता बन गया तो इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्थिति और होती है इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition, medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है, आप भी होश हो जाते हैं, आपका BP भी लोग हो जाता है आपको pain बहुत पर जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को अगश्ष ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बाहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता जादा पहचानते हैं उतना जादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह आप पहचान लेते हैं तो जब भी वो allergen आपके body आप उसके contact में आते हैं तो आपके यहाँ जो antibodies होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके manifestation के रूप में विभिन विभिन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी सात्यों इसी लिए diagnosis के लिए डॉक्टर IgE का test कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE test चरूर कराया होगा इमिनोग्लोबीन्स होते हैं जो की ब्लड में रिलीज होते हैं और यही प्रतिरोज़क्षमता जो सरीर की है यही आपका antibody बनाके आपको सही करने वाली चीज को कश्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं dust allergy सातियों बहुत common allergy है धूल से आप बच नहीं सकते हैं आज कल एक एक शहर के अवादी 35-45-40 लाख अवादी होती है लोगों की आप ऐसे में इती population density में धूल से नहीं बच सकते हैं लेकिन अगर धूल से आपको allergy हो रही है आपका immune system धूल के बिरूद धामला करके आपको क करने की हुमियोपेथी में बहुत कारगर दवाए हैं सबसे important दवा जो सातियों dust allergy की हुमियोपेथी में है वह है लाइको परसिकम थर्टी दो दूबून दिन में तीन बार आप उसे सिती में ले सकते हैं जब आपको जरा सी भी धूल से allergy हो जाए चाहे धूल से allergy हो नाक में dust से जो आपके allergy हो रही उसको कर देगी एक दवा आती है सातियों बहुत कारगर dust allergy किसी भी तरह की dust allergy हो आप एक दवा आती है पुथोस आप पुथोस थर्टी दो दूबून दिन में तीन बार ले लें ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी dust allergy की स्थिती ठीक होने में फेलियर हो यहा आपके dust allergy को हमेशा के लिए खतम करने की चमता रखती है फिर सातियों एक इस्थिती आती है कि dust आई और dust के बाद आपके सीने में जकड़न हो गई धूल आई उससे आपको चीके नजला तो आए साथ में सीने में जकड़न हो गई तो अगर chest complaints आपकी साथ में हो धूल की allergy से तो हमियोपैटी में उसको ठीक करने की बहुत कारगर दवा है bromium आप bromium 32 जबून दिन में तीन बार ले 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 आप देखेंगे कि आपका जो धूल के कारण होने वाली complaints है chest में वहाँ खतम हो गई और आप ठीक हो गए फिर सातियों कि स्थिती आती कि धूल आई और धूल अगर यहां इस्थिती सातियों है तो इसे इस्थिती को ठीक करने के फिर्टी के बहुत कारगर ऑप्यायक है और लनौ में अशनिक में 30 में 30 और 6 एकित में है जब आपके धूल जरा सी धूल से भी आपके ढूल के इनाजला हो जाता हो आपका द्यूजा को ठोड़े देर प अगर आपके मन में कोई query हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी query को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाटसाइप नंबर 94-15-786-360 पर अपनी query को वाटसाइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोष जनक जवाब दे पाएं उमीद करेंगे प्रेइद करियेगा और bell notification बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योँ ही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथ योपनी देर हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धरनेवाद बहुत बहुत साथ हुआद झाल झाल है लाओ लाओर्टा औा ऑाओर्टा प्रवर्टा भाबर्टा बंड़ स्टार इन धुटिग लाओर्टा उग टुटिर और वाओर्टा इन दाला इन चुटिट अपस्टुट। झाल झाल